हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Code Help. ये हमारी DSA सीरीज का लेक्चर नंबर 11 है। यहाँ पर हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आपसे हर इंटरव्यू के हर क्वेश्चन के बाद पूछा जाएगा। इसके बारे में बात होनी ही होनी है। इसका नाम है time complexity, space complexity. Complexities के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Time Complexity होता क्या है, क्यों क्यों होता है, क्यों चाहिए होता है हमें, रीजन क्या है उस चीज का, कैसे आप Time Complexity निकालने वाले हो, आपका TLE time limit exceeded जो एरर आता है, जो हमने लास्ट वीडियो में देखा था, वो क्यों आता है, उसको आप कैसे अवॉइड कर सकते हैं, Space Complexity कैसे निकल सकती है, उन सभी चीजों के बारे में ज्ञान लेने वाले हैं। अभी हमने रिकर्जन नहीं पढ़ा है तो रिकर्जन फंक्शंस की Time Complexity, Space Complexity नहीं पढ़ेंगे। जितना हमने ज्ञान अब तक अर्जित कर लिया है उसके हिसाब से Time Complexity और Space Complexity को थोड़ा बहुत समझने वाले हैं। आ, मेरा प्लान था मैं रिकर्जन के बाद आपका डेडिकेटेड लेक्चर लूं इसके ऊपर, बट अभी थोड़ी सी अपने को नीड पड़ने वाली है तो हम थोड़ा सा आपको देने वाले हैं ज्ञान टाइम और Space Complexity के ऊपर। डेडिकेटेड सेशन, डेडिकेटेड लेक्चर इसका रिकर्जन के बाद डेफिनेटली आएगा ही आएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Time Complexity और Space Complexity के बारे में। इतनी चीज हमें समझ में आ चुकी है, बहुत बढ़िया। चलो, सबसे पहली चीज यहाँ पे हमारे दिमाग में आता होगा यार कि Time Complexity क्या है, होता क्या है Time Complexity, इस चीज को समझते हैं एक बार। हमने बोला यार it is the amount of time taken by an algorithm to run as a function of length of the input, ठीक है। तो एक एल्गोरिदम कितना टाइम लेती है चलने में, उसको उस टाइम को हम दर्शा रहे हैं आपके जो इनपुट के लेंथ का है उसका एक फंक्शन बना के, ठीक है। दो चीजें हैं, क्या है ये कि यार ये कितना टाइम लेती है उसके बारे में मुझे पता लगने वाला है, और किस फॉर्म में पता लगेगा, as a function of length of input. Done है। तो इसको मैं Time Complexity कहता हूं। मैंने एक एल्गोरिथम लिखी जो मुझे बताती है कि पर्टिकुलर नंबर प्राइम नंबर है या नहीं है। अब मैं कैसे कहूं कि एल्गोरिथम अच्छी है या बुरी है, स्लो है या फास्ट है, कैसे पता लगेगा मुझे? उसकी Time Complexity अगर मैं बता पाऊं कि यार इसकी Time Complexity ना बिग ऑफ एन है, यार इसकी time complexity big of n square है, यार इसकी एन फैक्टोरियल है, उसके आधार पर मैं बता पाऊंगा कि ये पर्टिकुलर एल्गोरिथम या ये पर्टिकुलर प्रोग्राम अच्छा है या बेकार है। डन है। हमें ये समझ में आ गया कि ठीक है भैया व्हाट इज Time Complexity, पता लग गया कि it is the amount of time taken by algorithm to run as a function of length of the input. समझ आ गई बात हमें कि यार ये कुछ नहीं है, टाइम बता रहे हैं हमें क्या एल्गोरिथम कितना टाइम में वो चल रही है, ठीक है। ये चीज हमें पता लग चुकी है। वाई, क्यों क्यों चाहिए भैया हमें, मतलब इसके बिना क्यों कुछ नहीं हो सकता? देखो, अगर आपके पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बोलूं, बिल्कुल लॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब प्रैक्टिकल बात अगर मैं करूं, तो आपके सामने इंटरव्यू में हर क्वेश्चन के बाद आपका इंटरव्यूअर बोलेगा यार इसकी जो आपने कोड लिखा है इसकी Time Complexity क्या है, इसकी Space Complexity कितनी है।
क्या मैं इससे अच्छी Time Complexity में सोल्यूशन निकाल सकता हूँ? क्या आप इसको ऑप्टिमाइज कर सकते हो? फिर आप ऑप्टिमाइज सोल्यूशन दोगे, फिर बोलेगा इसकी Time Complexity कितनी है, क्या मैं इसको और ऑप्टिमाइज कर सकता हूँ? तो Time Complexity और Space Complexity is something जो कि आपसे बार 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 पूछा जाने ही वाला है, गारंटी है इस बात की। ऐसा कोई इंटरव्यू नहीं होने वाला आपका जहां पे आपसे Time Complexity के बारे में ना पूछा जाए या ऑप्टिमाइज सोल्यूशन के बारे में बात ना की जाए, ठीक है। तो वो एक रीजन आपका अच्छा है, बट फिर भी थोड़ा अच्छे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें क्यों, तो पहली चीज फॉर मेकिंग बेटर प्रोग्राम। आपको पता तो होना चाहिए कि क्या प्रोग्राम अच्छा है और क्या प्रोग्राम गंदा है, क्या प्रोग्राम फास्ट माना जाएगा, क्या प्रोग्राम स्लो माना जाएगा, इससे पता लगेगा Time Complexity के आधार पर, तो पता होनी चाहिए। कंपैरिजन ऑफ एल्गोरिथम, आपने दो एल्गोरिथम लिख दी है भाई, आ, अब कौन सी उनमें से अच्छी है, कौन सी तेज है, कैसे पता लगेगा? मान लो मैंने दो एल्गोरिथम लिख दी, ठीक है, मैंने क्या करा, ये मेरी एल्गोरिथम ए है।
सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बार बात करते हैं Coding Ninjas के बारे में। इस फ्री DSA course को आप तक पहुंचाने में कंटेंट क्वालिटी, कंटेंट एक्सपर्टीज से लेकर वीडियो स्पॉन्सरशिप तक एक मेजर चंक जो है Coding Ninjas ने सपोर्ट किया है ताकि आप तक कोर्स पहुंच पाए। Thanks to them. Coding Ninjas क्या है? It is one of the largest coding education platform जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज ले सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूँ यार, मशीन लर्निंग कर लूँ, एंड्रॉइड कर लूँ, वेब डेवलपमेंट कर लूँ, सिस्टम डिजाइन कर लूँ, कोर सब्जेक्ट OS DBMS वगैरह पढ़ लूँ, मैं यार DSA कर लूँ, जावा पाइथन किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।
और ये मेरी एल्गोरिदम बी है। अब मुझे पता है कि एल्गोरिदम ए में ना ज़्यादा प्रोसेसिंग होती है, इसमें ज़्यादा प्रोसेसिंग करता हूँ, हाई प्रोसेसिंग वाली एल्गोरिदम है ये, काम दोनों सेम ही करती है, और बी जो है वो लो प्रोसेसिंग वाली एल्गोरिदम है। मुझे पता है कि भाई ये वाली जो है ये फास्ट है और ये वाली जो है वो स्लो है, बट मैं कैसे बता पाऊंगा, मतलब ऐसे इंट्यूशन थोड़ी बोल दूंगा कि ये फास्ट है ये स्लो है, प्रूफ देना पड़ेगा, डेटा पॉइंट होना चाहिए। अगर मान लो कि हमने ये फास्ट वाली एल्गोरिदम किसी स्लो मशीन पे चला दी और स्लो वाली एल्गोरिदम किसी फास्ट मशीन पे चला दी, और अब जो हमारा आउटपुट निकल के आ रहा है उससे हमें लग रहा है कि यार असलियत में ना ये फास्ट एल्गोरिदम है और ये स्लो एल्गोरिदम है, बट हमें बिहाइंड द सीन जो मशीन है उसके वजह से स्लो या फास्ट परफॉर्मेंस आ रही है, तो उसके आधार पे हम नहीं बता सकते कि यार पर्टिकुलर एल्गोरिदम फास्ट है स्लो है। तो हमारे पास एक चीज़ है जिसके आधार पे हम उसे बताएंगे, वो है भाई Time Complexity. मैं मशीन के आधार पे नहीं बताऊंगा या मैं ऐसा नहीं है कि मैंने वहाँ पे टाइम लगा दिया कब स्टार्ट हुआ और कब एंड हुआ, उस टाइम के आधार पर बता दिया, ठीक है। तो Time Complexity ऐसा आपका मैट्रिक्स है जिसके द्वारा आप बता पाएंगे कि पर्टिकुलर एल्गोरिथम इज फास्ट और स्लो, कंपैरिजन कर पाएंगे कौन सी अच्छी है कौन सी बेकार है, ठीक है। बहुत अच्छी बात है। मैं किस चीज में दर्शाऊंगा, जैसे मेरा डिस्टेंस होता है मैं उसको मीटर में दर्शा सकता हूँ, सेंटीमीटर में दर्शा सकता हूँ, किलोमीटर में दर्शा सकता हूँ, बहुत सारी यूनिट्स होती है, है ना। उन यूनिट में दर्शाता हूँ कि यार ये ऐसा है, ये ऐसा है, ये ऐसा है। उसी प्रकार Time Complexity को दर्शाने के लिए मेरे पास बिग ओ नोटेशन होती है, आ, मेरे पास थीटा नोटेशन होती है, मेरे पास ओमेगा नोटेशन होती है, अलग अलग प्रकार की नोटेशन मेरे पास पड़ी हुई है। मैं कौन सी यूज करने वाला हूँ? आपने बहुत बार सुना होगा Time Complexity हम बोलते हैं यार ये बिग ऑफ एन है, ये बिग ऑफ एन स्क्वायर है, बिग ऑफ लॉग एन है। हम बिग ओ की ज्यादा बात करते हैं, क्यों? क्योंकि बिग ऑफ नोटेशन जो है हमें अपर बाउंड दर्शाती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि यार ये पर्टिकुलर एबीसीडी एल्गोरिथम जो है ये हद से हद इतनी टाइम, इतना टाइम आपका खर्च करने वाली है, वर्स्ट केस Complexity इसकी ये होने वाली है, इससे ज्यादा टाइम ही नहीं लेगी, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैं बोलूंगा कि यार मेरे पास एक फरारी है और ये जीरो से हंड्रेड स्पीड पे पहुंचने के लिए हद से हद छह सेकंड लेती है, हद से हद छह सेकंड लेती है, उससे ज्यादा नहीं लेती। इस टाइप का कुछ कुछ एग्जाम्पल आपको मैं देना चाहूँ। या मैं बोलूँ कि मेरे पास एक केला है, मुझे वो खाना है, मैं हद से हद ज़्यादा से ज़्यादा एट मैक्स पाँच सेकंड लूंगा उस पूरे केले को खत्म करने में, उससे ज़्यादा नहीं लूंगा। उसी प्रकार एक एल्गोरिथम मेरे पास पड़ी हुई है, तो मैं उसकी Complexity अगर अपर बाउंड में वर्स्ट केस Complexity में दर्शाना चाहता हूँ तो मैं उसकी Complexity बिग ओ में बता देता हूँ कि यार बिग ऑफ एन है, बिग ऑफ एन स्क्वायर है, वगैरह वगैरह वगैरह। आगे डिस्कस करेंगे इस चीज़ों को। अगर मान लो मैं लोअर बाउंड बताना चाहता हूँ कि यार कम से कम कि यार ये जीरो से हंड्रेड स्पीड पहुंचे में कम से कम में तीन सेकंड में पहुंच जाती है, एट मैक्स की बात नहीं कर रहे, अपर बाउंड की बात नहीं कर रहे, लोअर बाउंड की बात कर रहे हैं, तो हम ओमेगा की बात कर लेते हैं, ठीक है। अगर एवरेज केस की हम बात करें तो हम थीटा की बात कर लेते हैं। इनके बारे में डेप्थ में आगे जाके पढ़ेंगे। अभी हमारा जो पूरा फोकस है वो बिग ओ नोटेशन के ऊपर है, जो प्रैक्टिकल चीज़ है यार, ठीक है। जो चीज़ें इंटरव्यू में ज़्यादा पूछी जाती है, जो पेपर में आपके सामने आने वाली है, जिसके द्वारा आपकी Placement होने वाली है, उसके बारे में ज़्यादा बात करना पसंद करूंगा मैं, रादर देन कि आपका टाइम खराब करूँ, ठीक है। तो मुझे क्या पता लगा कि बिग ओ नोटेशन एक ऐसी नोटेशन है जो मुझे वर्स्ट केस समझा देती है कि यार ये अपर बाउंड है, इससे ऊपर टाइम नहीं खर्च होगा, इससे कम ही होगा होगा तो, पर इससे ऊपर तो नहीं होगा, एट मैक्स जो है वो यही है, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल आपको दिए हुए हैं। कांस्टेंट टाइम, जब भी आपकी Complexity मान लो कांस्टेंट टाइम होता है कि फिक्स टाइम में हो जाएगा, है ना। आगे जाकर हम डिस्कस करेंगे कांस्टेंट टाइम क्या होता है भैया। जैसे मान लो मैंने एक फोर लूप चला दिया आई जीरो से लेके आई टेन तक, और यहाँ मैंने प्रिंट कर दिया हेलो, तो भाई साहब ये कांस्टेंट है। क्यों? क्योंकि भाई ये जीरो से लेकर दस ग्यारह बार हेलो प्रिंट करने वाला है, जो कि फिक्स्ड है, इसमें कुछ वेरिएबल नहीं है, ये फिक्स्ड है कि ग्यारह बार ही हेलो प्रिंट करेगा। तो इस प्रोग्राम की Time Complexity कांस्टेंट होगी। उसको मैं कैसे दर्शाऊंगा? ओ ओ वन लिख के दर्शाऊंगा, इस प्रकार मैं दर्शा दूंगा, ठीक है। अगर इसी को मैं चेंज कर दूं कि यार इसको जीरो से लेकर ना एन तक चला दिया, ठीक है। अब यहाँ पे एन जो है, जो आपका इनपुट आया है उस पर डिपेंड करता है लूप कितनी बार चलने वाला है, वेरिएबल हो गया। तो इसको मैंने लीनियर टाइम दर्शा दी कि भाई ये ओ ऑफ एन हो गया, इस प्रकार। सेम अगर Complexity लॉग एन है, जैसे कि मैं बाइनरी सर्च का एग्जांपल ले लूँ, बाइनरी सर्च होता क्या आगे जाके हम पढ़ेंगे, तो वहाँ पे इसको हम बोलते हैं लॉगरिथमिक टाइम है ये, ठीक है। एन स्क्वायर हो गया, मान लो मैंने दो लूप चला दिए, पहला लूप चला दिया वन से एन तक, फिर उसके अंदर नेस्टेड एक और लूप चला दिया वन से एन तक, ये आपका ऑफ एन स्क्वायर का एग्जाम्पल हो गया, जिसको हम क्वाड्रेटिक टाइम बोलते हैं। मान लो मैंने क्यूबिक टाइम की बात करी एन क्यूब की, तो मैंने क्या किया, इस दो लूप के अंदर एक और लूप चला दिया एन तक, तो भाई साहब तीन लूप चलेगा, ये एन स्क्वायर बन गया, इसको मैंने क्यूबिक टाइम बोल दिया। इस प्रकार ये कुछ कुछ एग्जाम्पल है कॉम्प्लेक्सिटीज के, कि यार ऐसे Complexity एग्जिस्ट करती है, आपको पता लग गया, अच्छा आप, आपके सामने ऐसे कुछ शब्द आएंगे O one, O N, N square, N cube, log N, तो आप घबराएंगे नहीं, आपको लगेगा हाँ सुना हुआ लग रहा है, सुना हुआ लग रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मैंने बोला कि यार बिग ओ नोटेशन देखना चाहोगे, ग्राफ्स कैसे होते हैं, तो ओ वन अगर मैं कांस्टेंट टाइम की बात करता हूँ तो उसका ग्राफ कुछ इस प्रकार होने वाला है, ठीक है। अगर मैं एन की बात कर लीनियर की बात करता हूँ तो लीनियर ग्राफ कुछ इस प्रकार होने वाला है, ठीक है। एन स्क्वायर, ये सारी चीजें वैसी है जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं अपनी बारहवीं क्लास के अंदर, इसमें कुछ नया नहीं है। इस प्रकार आपका क्वाड्रेटिक ग्राफ होने वाला है, इस प्रकार आपका लॉगरिथमिक ग्राफ होने वाला है, ठीक है। आपके सामने मैंने यहाँ पे एक टेबल बना दिया यार, ठीक है, ये वाला, और मैंने बोला कि इस टेबल में जिस प्रकार Complexity लिखी हुई है O one log N, O N, N log N, N square, N cube, two की पावर एन, एन फैक्टोरियल, ऊपर जाते हुए कॉम्प्लेक्सिटीज बढ़ रही है। ये जो है ये इस टेबल में सबसे लीस्ट Complexity है, ये भाई लीस्ट है, और ये भाई इस टेबल में हाईएस्ट है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि यार मुझे ये बताओ कि एन स्क्वायर में और एन लॉग एन में किसकी कॉम्प्लेक्स, मतलब कौन सा ज्यादा हाई प्रोसेसिंग Complexity माना जाएगा, तो आप बोलोगे भैया एन स्क्वायर की Complexity ज्यादा होती है एन लॉग एन से। तो ये आपके सामने एक टेबल में रख दिया ताकि आपको और अच्छा आइडिया लग जाए कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब हम आपको कुछ कुछ हम देने वाले हैं फंक्शंस, Time Complexity आपको इसकी दर्शानी की क्या Time Complexity होगी इस पर्टिकुलर फंक्शन की, ठीक है। हमें क्या पता है कि बिग ओ नोटेशन जो होती है, हमने अभी जस्ट अभी पढ़ा यार, बिग ओ नोटेशन जो होती है वो हमें अपर बाउंड दर्शाती है। तो जब अपर बाउंड दर्शा रही है, वो इसके समझा रही है कि इससे ऊपर नहीं जाओगे, इससे नीचे ही रहोगे, तो हम जैसे हमें ये फंक्शन दिया, हम लोअर डिग्री को, जैसे यहाँ पर डिग्री दो है, यहाँ पर डिग्री वन है, लोअर डिग्री को हमेशा इग्नोर करते हैं। तो इस केस में हमारी Complexity क्या आएगी, ओ ऑफ एन स्क्वायर। जो कांस्टेंट होते हैं वन टू थ्री फोर गिनती जो भी है उसको भी इग्नोर करते हैं। तो आपको क्या समझ में आया अब तक, लोअर डिग्री को इग्नोर करना है और आपके कॉन्स्टेंट्स को भी इग्नोर करना है। बहुत बढ़िया, तो आपका आंसर आ गया ओ ऑफ एन स्क्वायर। मैं इस वाली गेम में गया, मैंने कांस्टेंट इग्नोर कर दिए और ये लोअर डिग्री है, ये हायर डिग्री है, तो इसका आंसर क्या आ गया, ठीक है। ये चीज़ें हमें समझ में आ चुकी है। यहाँ पे हम गए, हमें पता है यार, अभी हमने पीछे टेबल में देखा कि यार ये वाला कम Time Complexity मानी जाती है, ये ज़्यादा Complexity मानी जाती है, तो भाई साहब ये एन स्क्वायर हो गया। तो जब भी आपके पास प्लस का हो तो आपको ऑप्शन लेना है, इन दोनों में से जो सा मैक्सिमम होगा वो मैं ले लूंगा, या जितने भी आपके प्लस में पड़े हैं, जैसे इस केस में यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, तो इन तीनों में जो भी सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ऑपरेशन होगा उसको अपन उठा लेंगे। इसमें डिग्री जीरो है, इसमें टू है, इसमें थ्री है, सिंपल हमने बुला लिया भाई ओ ऑफ एन क्यूब।
डन है। वन टू थ्री गिनती तो हम देखेंगे नहीं, थ्री से हमें कोई मतलब नहीं है, टू से हमें कोई मतलब नहीं है, फाइव से कोई मतलब नहीं। यहाँ पे तो ऑलरेडी एक नंबर ही है, नंबर फिक्स्ड है, कोई वेरिएबल नहीं है, इसको मैं कांस्टेंट टाइम लिख सकता हूँ, अभी जस्ट हमने पढ़ा थोड़ी देर पहले, है ना। इस केस में तीन सौ से मुझे कोई मतलब नहीं है, ऊपर एन क्यूब लिखा, मेरा आंसर आ गया O of n cube, cubic time complexity. यहाँ पर देखूँ तो मुझे पता है एन स्क्वायर जो होता है लॉग एन से बड़ा होता है, और फाइव मुझे देखने की नीड नहीं है, आंसर आ गया ऑफ एन स्क्वायर। यहाँ मुझे पता है फोर देखने की नीड नहीं है, आंसर आ गया लीनियर टाइम ऑफ एन। यहाँ मुझे दिख रहा है कि यार छोड़ो ये सब, फोर फोर थोड़ी देखना होता है, नंबर थोड़े देखते हैं, ऑफ एन लीनियर टाइम। तो आपने कुछ कुछ एग्जाम्पल देख लिए जहां से आपको पता लगे कि मेरे पास सामने इस प्रकार का फंक्शन अगर पड़ा हुआ है तो इसकी Complexity मैं कैसे निकालूंगा, ये मुझे पता लग चुका है। बहुत आसान चीज आपको लग रही है, आपको मजा आ गया अब तक, ठीक है भैया, ये चीज समझ में आ रही है मेरे को अब, डन है। चलो भैया, जो हमने प्रोग्राम अब तक लिखे थे उसके बारे में बताना एक बार कि यार वो क्या चीज़ थी, मतलब उसमें Time Complexity कैसे निकालेंगे। चलो ठीक है, मैं आपको यहाँ पे कुछ कुछ एग्जाम्पल्स दिखाऊंगा, वो एग्जाम्पल्स की Complexity हम निकालने का ट्राई करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ चलते हैं प्रिंट एरे पे, इस चीज़ को समझते हैं एक बार। चलो हम गए, हमने क्या देखा कि यार प्रिंट एरे में क्या हो रहा है, एक फॉर लूप है जो कि कहाँ से चल रहा है, जीरो से लेके एन तक जा रहा है और एन में कुछ कुछ प्रिंट कर रहा है, ठीक है। तो आपकी Time Complexity आपको क्या दिख रही है, जीरो से एन बार, यानी कि इसमें टोटल एन आइट्रेशन हुई होगी, एन आइट्रेशन हुई होगी, ठीक है। और एन जो है वो इनपुट है, जो भी आपका लेंथ ऑफ एरे होगा। तो यहाँ पे आपकी Complexity लीनियर हो गई, ऑफ एन आ गया। ये बात हमें समझ में आ गई है। जब हम रिवर्स करने बैठे थे तो इस बात को समझते हैं, रिवर्स हमने कैसे किया था, जैसे ये हमारा एरे था तो आपको याद होगा हमने यहाँ आई लगाया था, हमने यहाँ जे लगाया था और हम बस स्वैप करते जा रहे थे। तो ये हमारा पहला ऑपरेशन हो गया, फिर हमने इसको स्वैप किया होगा, ये हमारा दूसरा ऑपरेशन हो गया, फिर हमने इसको स्वैप किया होगा, ये हमारा तीसरा ऑपरेशन हो गया। तो हमें दिख रहा है साफ साफ कि अगर एन लेंथ का एरे है, एन लेंथ का एरे है तो हमने एन बाई टू स्वैप करें, तो हमने एन बाई टू स्वैप करें, तो मेरी Complexity क्या हो गई, O of n by two. पर भैया टू तो मानते नहीं, तो ये क्या हो गई, ओ ऑफ एन। समझ आई चीज़ हमें? तो रिवर्स की Complexity हमारी ओ ऑफ एन आ गई। लीनियर सर्च की बात करें, लीनियर सर्च, इसमें हमने क्या किया था लीनियर सर्च में कि यार हमारे पास ना एक एरे पड़ा हुआ था एन लेंथ का और हमारे पास एक की पड़ी हुई थी, उस की को हम ना हर जगह देख रहे थे, तेरे पास है क्या, तेरे पास है क्या, तेरे पास है क्या, तेरे पास है क्या, तेरे पास, तेरे पास, पास, ऐसे करके हम पूरा चेक कर रहे थे। टोटल हमने एन बार कंपेरिजन करेंगे, कितने कंपेरिजन करे हमने, टोटल एन कंपेरिजन किए हमने। या फिर हमने फोर लूप कहाँ से कहाँ तक चलाया, फोर लूप हमने जीरो से लेके एन तक चला दिया, तो कितनी Complexity होगी, ऑफ एन हो गई। ये बात भी समझ में आ गई, ये चीज़ हमें समझ में आ चुकी है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब मैंने यहाँ पे कुछ पिक ली हुई है इंटरव्यू बिट से उठाकर, उनको हम एक बार देखने वाले हैं, वहां से आपका Time Complexity वगैरह सब देख लेंगे, ठीक है। चलो, तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या आ रहा है यार, पहला क्वेश्चन हमारे सामने ये वाला आ रहा है। इसमें उन्होंने क्या बोला कि ए जीरो है, बी जीरो है, पहला लूप चल रहा है आपका जीरो से एन तक, ठीक है। तो आपकी Time Complexity पहले वाले लूप की क्या हो गई, एन हो गई। फिर बाहर एक और लूप है, जब बाहर एक लूप होता है तो प्लस लगाओगे, और जब नेस्टेड लूप होगा तो मल्टीप्लाई लगाओगे। समझ आइए बात हमें? जैसे एक फोर लूप है ऐसा, और उसके बाद एक और फोर लूप लगा दिया, तो हमने क्या किया, इनकी Complexity प्लस कर देंगे। मान लेते हैं इसकी Complexity होगी ओ ऑफ एन और इसकी हो गई ओ ऑफ एम, तो हम इसको प्लस कर देंगे, ये हो जाएगा O of N plus M. But अगर इस प्रकार का होता कि यार फोर लूप लगा उसके अंदर एक और फोर लूप लगा, तो यहाँ गेम अलग होती है कि मान लो ये एन बार चला, ये एम बार चला है, तो हमारी Complexity एन मल्टीप्लाई एम आती है। नेस्टेड के केस में मल्टीप्लाई करना है और आपका अलग अलग लूप्स हैं तो उनका आप ऐड कर दोगे। तो इस केस में अगर हम देखें अलग अलग लूप्स हैं, पहला लूप चल रहा है एन बार और दूसरा लूप चल रहा है एम बार, तो हमारी Complexity क्या आ गई, O of N plus M. ये होगी हमारी Time Complexity. ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे, स्पेस अभी डिस्कस नहीं कर रहे, बाद में डिस्कस करेंगे। ठीक है, ये हमारा सेकंड क्वेश्चन आ गया। सेकंड क्वेश्चन में क्या दिखाया, पहला लूप चल रहा है एन बार, बढ़िया, और उसके अंदर एक और लूप है जो कि एन बार दोबारा चल रहा है। तो पहले इसको लिख के दिखाता हूँ मैं आपको कि यार एक फोर लूप इन्होंने चलाया जीरो से लेके एन तक, फिर इसके अंदर एक और लूप फोर लूप चलाया जीरो से लेके एन तक, और फिर ये बंद कर दिया। मुझे पता है ये एन बार चला है, मुझे पता है ये एन बार चला है, तो ये क्या हो गया, O of N multiply N, यानी कि ओ ऑफ एन स्क्वायर। बढ़िया Complexity निकाल ली हमने। अभी खत्म नहीं हुआ, नीचे एक और लूप चल रहा है, वो फिर दोबारा एन बार चला है, ये बाहर चला है जीरो से एन तक, इसकी Complexity क्या हो गई, ओ ऑफ एन। अब ये ये अलग था इससे तो ये प्लस होंगे, O of N square plus O of N. हमें पता है कि इसकी डिग्री ज़्यादा है तो हमारा आंसर क्या आ गया, ओ ऑफ एन स्क्वायर। ये हमारी Complexity आ गई, Time Complexity. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, और क्वेश्चन निकाल लिया मैंने, मैंने ये वाला क्वेश्चन खोल लिया। इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है, एक फोर लूप है जो कि चल रहा है जीरो से एन तक, फिर उसके अंदर एक और फोर लूप है जो कि चल रहा है एन से लेके आई तक, ओके, और इसको आपने बंद कर दिया। ये मुझे दिख रहा है कितनी बार चल रहा है, एन बार। Complexity जब आप बिग ओ नोटेशन में निकालते हो तो आपके लिए चीज़ें बहुत ज़्यादा आसान होती है, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, आपको बस जो वर्स्ट केस होता है वो उठाना है। अब ये वर्स्ट केस में अंदर वाला लूप कितनी बार चलेगा, देखो वर्स्ट केस में अंदर वाला लूप कितनी बार चलेगा, आई क्या होगा जीरो और ये है एन, तो ये एन से जीरो तक गया, ये भी एन बार चल गया, और ये नेस्टेड लूप है तो ये मल्टीप्लाई हो गया ओ ऑफ एन स्क्वायर, आ गया आंसर। सिंपल सी चीज़ थी, आपको सिर्फ वर्स्ट केस उठाना है, आपको ये नहीं कि आई जीरो डालूँ, वन डालूँ, थ्री डालूँ, फोर डालूँ, ऐसे नहीं। सिंपल सा एक वर्स्ट केस उठाओ, उसको अपना आंसर निकाल के दे दो, खत्म, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, सिंपल सा काम है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे तीन क्वेश्चन करके देख लिए हैं, और अब हम क्या करते हैं, कुछ अपने जो हमने क्वेश्चन खुद कर रखे हैं उनको देख के ट्राई कर लेते हैं एक बार कि यार इसकी Complexity क्या होगी। जैसे हम ये मैक्स और मिनिमम वाला निकाल लेते हैं, तो इसमें हमने क्या किया था, हमने एक एरे था, उसमें कुछ कुछ एलिमेंट पड़े हुए थे, one two three four five six, कुछ भी मान लो यार, एट पड़ा है, ये नाइन पड़ा है, ये फिफ्टीन पड़ा है, ये सिक्सटी पड़ा है। हमें बताना था कि इसमें से मैक्सिमम नंबर कौन सा है और मिनिमम नंबर कौन सा है। हम क्या करते थे, कुछ भी नहीं यार, मैक्स को हमने इनिशियलाइज कर लिया इंट मिन के साथ, और फिर हमने हर किससे कंपेयर करा के देख लिया कि यार कंपेयर कर लेता हूँ, चेंज अपडेट करता रहूँगा। पूरा ट्रैवर्स कर लिया। पूरा ट्रैवर्स करने के लिए लूप लगाया था जीरो से लेके एन तक, Complexity ऑफ एन हो गई, खत्म। एन क्या है यहाँ पे, लेंथ ऑफ एरे। बढ़िया। तो ये कुछ कुछ चीज़ें समझ आ गई हमें, और पीछे चलने का ट्राई करते हैं। ये इस प्राइम वाला फंक्शन देख लेते हैं एक बार। आई टू से लेके एन तक चलाया भाई, और एक लूप चला यार, फिर दोबारा टू से लेके एन तक चलाया। क्या क्या मतलब है यहाँ पे कि एन माइनस टू बार चलाया, एन माइनस टू का आपने ओ के अंदर डाला तो आपका आंसर क्या आ गया, ऑफ एन आ गया। फिर दोबारा चीज़ें आपके लिए बहुत आसान होगी, आपको अब Complexity निकालनी है, ऐसे मजाक मजाक से में आ गई है। काउंटिंग कर रहे हो, वन से लेके एन तक लूप चलाया है, मजा आ गया। भैया आप क्या कहना चाह रहे हो, आप ये कहना चाह रहे हो कि जब भी मैं जीरो से एन तक लूप चलाऊंगा, अंदर चाहे जो मर्जी कर रहा हूँ, आपकी Complexity ऑफ एन होगी? नहीं, मैंने नहीं बोला। अंदर जो भी आप काम करो, अगर वो फिक्स्ड Complexity में है, अगर वो कांस्टेंट Time Complexity वाला है तो आपकी ओ ऑफ एन होगी। पर अगर मान लो आपने अंदर कोई ऐसी फंक्शन कॉल मार दी, मान लेते हैं कि अंदर आपने ऐसी फंक्शन कॉल मारी है, एक फंक्शन कॉल कर दिया और कुछ भी कर दिया, इसमें आपने एरे पास कर दिया या एन पास कर दिया, जो मर्जी कर दिया, और इस फंक्शन के अंदर जाके आप कुछ कुछ एक और फोर लूप लगा के बैठे हो, तो दोस्त हमारी Complexity चेंज हो जाएगी ना। तो फोर लूप जब मैं बोलता हूँ कि फोर जीरो से एन चल रहा है तो आपकी Complexity ऑफ एन हो गई, उसका मतलब ये होता है कि अंदर जो आपने प्रोसेसिंग हो रही है वो सारी कांस्टेंट टाइम में हो रही है। जैसे यहाँ पे ये अंदर क्या हो रहा है, सिर्फ प्रिंट ही तो हो रहा है, तो कांस्टेंट टाइम में प्रिंट हो रहा है, तो इसलिए मैंने बोल दिया ऑफ एन है। इस चीज़ का ध्यान दें यार, ऐसे मतलब ऐसे गलत मना समझ के चला जाए, ठीक है। आगे चलते हैं, इवन ऑड सब वही है। तो मेरे हिसाब से आप ना अब आपको समझ आ चुका है थोड़ा बहुत कि हाँ ठीक है यार, मतलब Complexity मैं निकाल सकता हूँ, थोड़ा बहुत तो मुझे आइडिया लग गया। फुल फ्लेज हम जाएंगे इसके अंदर, आ, थोड़ा आगे बढ़ेंगे रिकर्जन के बाद तो फुल फ्लेज भी आपको लेके जाएंगे। अब पीछे चलते हैं वापस, देखते हैं कुछ स्किप किया नहीं किया हमने। हाँ, तो यहाँ पे क्या है, रिकर्सिव Time Complexity जो है वो हम बाद में देखेंगे यार, अभी नहीं देखेंगे, फिर रिकर्जन पढ़ लेंगे उसके बाद देखेंगे। हम लास्ट वीडियो में फंस गए थे TLE के अंदर, टाइम लिमिट एक्सीड आ गया था हमारा यार, आपका जो लॉजिक आपने लिखा है वो टाइम ज़्यादा खा रहा है और हमें कम टाइम में काम करना है। तो उस केस में हमें कैसे पता लगेगा हम कौन से एल्गोरिथम लगाएं, किस Complexity वाले एल्गोरिथम लगाएं। तो एक रूल हमारे पास होता है ten to the power eight operation rule. क्या कहता है कि आज के टाइम पे जितनी मशीन्स हैं, मॉडर्न मशीन्स हैं, वो ten to the power eight operation per second execute कर लेती हैं। इतना दम उनके अंदर है कि वो दस की पावर आठ ऑपरेशन प्रति सेकंड कर पाए, ठीक है। तो उसके आधार पर हम अपने क्वेश्चन को देखकर डिसाइड कर सकते हैं कि मैं कौन सी Complexity की एल्गोरिथम यहाँ पे पुट करूं, ठीक है। तो वहां पे मैं TLE बचाने के लिए मतलब बहुत प्यारी स्ट्रेटजी लगा सकता हूं। तो देखते हैं, हमने क्वेश्चन में पढ़ा था ना यार अभी तक कि यार आपका जो एन है, हम कंस्ट्रेंट्स पढ़ते थे, मैं आपको दिखाता हूँ भी कैसे। हम कंस्ट्रेंट्स पढ़ते थे, वहाँ लिखा होता था यार एन की वैल्यू ना इसके बीच में लाई करती है, यार एन की वैल्यू ना इसके बीच में लाई करती है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको दिखाऊं तो आपने ये वाला क्वेश्चन देखा होगा यार, ये Homework में आपको दिया था मैंने। यहाँ पे आपने ये कंस्ट्रेंट पढ़ा ना, एन की वैल्यू टेन की पावर फाइव और वन के बीच में लाई करती है। आपने ये वाला क्वेश्चन Homework में किया था। यहाँ पे आपको देखा कि यार एरे की लेंथ जो एक से हज़ार के बीच में लाई करती है। आपने पेयर सम किया होगा। इसमें अगर मैं जाऊँ तो यहाँ पे आपने पढ़ा होगा यार कि इस प्रकार से कंस्ट्रेंट्स दिए हुए हैं। तो इन कंस्ट्रेंट्स के आधार पर आप डिसाइड कर सकते हैं कि मैं कौन सी एल्गोरिथम लगाऊं, कैसे। जब टेन से इलेवन दे रखा हो, आ, किसकी बात कर रहे हैं, जो भी आपको इनपुट में आने वाला है ना, उस इनपुट के आधार, उस इनपुट को इससे कंपेयर करने के आधार पर कि मान लो आपको बोला कि यार आपका एन जो है वो टेन की पावर सिक्स के वन से टेन की पावर सिक्स के बीच में लाई करता है, तो आपको पता लग गया यार मैं एट मैक्स, दोबारा समझे, at max O N log N वाली एल्गोरिदम लगा सकता हूँ। इससे कम के लगाऊंगा, मान लो एन के लगाऊंगा, लॉग एन के लगाऊंगा तो चलेगा, बट मैं ओ एन लॉग एन से ऊपर वाली यानी इनमें से कोई भी नहीं लगा सकता इस केस के अंदर, समझे। अगर मुझे बोला ten to the power eight, तो भैया मुझे या तो लीनियर टाइम लगाना पड़ेगा या मुझे लॉगरिथमिक टाइम लगाना पड़ेगा। इसके ऊपर वाली कोई भी नहीं चलने वाली, सारी की सारी TLE मार जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ से आपने बड़े प्यार से गेम लगा दी कि मेरे पास तीन चार लॉजिक दिमाग में है, बट इनमें से कौन सा वाला लॉजिक असलियत में मेरे सारे टेस्ट के पास करवा देगा, उसके लिए आपके पास ये चार्ट पड़ा हुआ है, ten to the power eight operation rule, ठीक है। आप ये सीख चुके हैं। तो इसको आप एक देखिए यार, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, लीट कोड हम सॉल्व कर रहे हैं या हम किसी प्लेटफॉर्म पे कोड शीट पे सॉल्व कर रहे हैं, तो मेक श्योर कि यार ये चार्ट अप्लाई कर रहे हैं, क्या ये चार्ट वैलिड है, क्या इस चार्ट से आपको सहायता मिल रही है, क्या इसका प्रैक्टिकल यूज हम कर पा रहे हैं, हाँ या ना, ठीक है। ध्यान देना इस चीज के ऊपर। जब मैं बोलता हूँ कि यार वो टेन टू पावर फोर के बीच, फोर से लेस देन हो सकता है हमारा इनपुट, तो वो क्या कहता है at max O of N square की एल्गोरिथम लगा ले भाई, यानी इन तीनों में से कुछ लगाएगा तो चल जाएगा, बट अगर तू ऊपर इनमें से ट्राई करेगा तो भाई साहब TLE मारेगा, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई कि अच्छा भैया ऐसे था ये। तो ये बहुत प्यारी चीज है यार, बहुत ही ज्यादा प्यारी चीज है, इससे आपका बहुत सोचने वाला टाइम थोड़ा कम हो जाएगा। हाँ ठीक है, ये लगा दूंगा, हाँ अब ये लगा दूंगा, हम ये लगा दूंगा। इस प्रकार आपके टाइम जो आपके TLE वाले आ रहे हैं उसको थोड़ा आप अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर मैं बढ़ूंगा आपकी Space Complexity की तरफ, मान लो मैंने आपको बोला कि यार Space Complexity, एक प्रोग्राम है उसमें Space Complexity निकाल के दिखाओ उसकी Space Complexity क्या है। दोबारा चलते हैं, तो तीन प्रोग्राम ने देखे तो उसमें कैसे निकलेगी, इस पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, बाद में डेडिकेट हम करने ही वाले हैं तो ज़्यादा मेहनत नहीं। देखो हमने यहाँ पे क्या लिया, स्पेस। पहले Space Complexity होता क्या है दोबारा, जैसे हमने Time Complexity का बोला था कि आप जो आपको इनपुट मिल रहा है उसका फंक्शन बना रहे हो और उसके आधार पर दिखा रहे हो कितना टाइम आपकी एल्गोरिथम लेने वाली है। तो सेम उसी प्रकार यहाँ पे आप बताने वाले हो कितनी मेमोरी आपकी एल्गोरिथम लेने वाली है as a function of the length of the input.
टाइम की जगह मेमोरी आ गया बस, ठीक है। तो ये आपकी Space Complexity होती है। अगर हम यहाँ पे देखें इस प्रोग्राम के अंदर तो आपने क्या स्पेस लिया है, आपने एक वेरिएबल ए बनाया है, एक वेरिएबल बी बनाया है, आई बनाया, जे बनाया, खत्म। तो ऐसे वेरिएबल जब बनाते हैं ना यार, तो इसमें टेंशन नहीं लेनी होती कि यार भैया वेरिएबल बना दी मैंने, दस वेरिएबल बना दी मैंने, पचास वेरिएबल बना दिए, तो अब मैं क्या करूँ, Space Complexity बढ़ गई। नहीं, आप वेरिएबल बना रहे हो, इंट ए लिख रहे हो, इंट बी लिख रहे हो, आपने बना के ऐसे छोड़ दिया, इसकी Space Complexity O of one ही मानी जाती है, कांस्टेंट स्पेस ही इसको कहा जाता है। डन है, कांस्टेंट स्पेस में आता है ये, ओ वन स्पेस बोलेंगे इसको हम। आगे चलते हैं भैया, इस केस में फिर दोबारा ध्यान से देखो, वेरिएबल ही तो बने यार, कुछ अलग थोड़ी कर दिया उन लोगों ने, फिर दोबारा ऑफ वन स्पेस आ गया, ठीक है। इस केस में फिर से नॉर्मल वेरिएबल ही है, फिर से ऑफ वन आ गया। अब चलते हैं एक ऐसे केस में जहाँ पे कुछ अलग हो। मैंने एक प्रोग्राम लिखा फंक्शन, और यहाँ मैंने एक एरे बना दिया। अगर मैंने पाँच साइज़ का एरे बनाया है, इसमें one two three four five इस प्रकार का मैंने कुछ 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 ओ वन वाले ऑपरेशन कर दिए और डन। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि यार इसकी Space Complexity बताओ। आपने बोला भैया इसकी ना ज़्यादा हो। मैंने कहा क्यों, आपने यहाँ पे एरे बना दिया ना। अरे नहीं यार, मुझे पता है ना फिक्स साइज है, एरे ऑफ फाइव, पाँच साइज का ही एरे होगा। मैं फिर दोबारा बोलूँगा ऑफ वन है, कुछ भी नहीं है। समझे इस चीज़ को? जब हमने फिक्स यहाँ पे लिख दिया कि यार A R R of five, तो बात वहीं पर ही खत्म हो गई। हमने वहीं बोल दिया फिक्स साइज का, तो वो कांस्टेंट स्पेस के अंदर ही आएगा हमेशा, ठीक है। बट अगर मैं इसको इस प्रकार कर दूं कि मैंने यार एक वेरिएबल बनाया एन, फिर मैंने एन को कराया इनपुट, और फिर मैंने ना एक वेक्टर बनाया वेक्टर इंट we, और उसका साइज मैंने दे दिया एन। ओ भाई साहब, एन तो वेरिएबल है, इस वेरिएबल के आधार पे आपने एक वेक्टर क्रिएट कर दिया, तो इस वेक्टर का साइज कितना है, इसकी लेंथ कितनी है, पहले ये समझते हैं। इसकी लेंथ हमने यहाँ पे दी है एन, तो एन लेंथ का हमने वेक्टर क्रिएट कर दिया, तो हमारी Space Complexity क्या हो गई, ओ ऑफ एन। डन है। ये चीज़ हमें समझ में आ चुकी है। अगर मान लो मैंने क्या किया, एक फॉर लूप लिखा जो जीरो से एन तक चल रहा है, और फिर मैंने यहाँ पे एक वेक्टर क्रिएट कर दिया, vector int V N size का, और मैंने एक और फॉर लूप लिख दिया जो जीरो से एन तक चल रहा है, अंदर ही है इसके सब कुछ। अब बताओ मुझे इसकी Space Complexity क्या है। अच्छा सोचो, ये वेक्टर यहाँ पर पूरा इसने भाई साहब ने क्रिएट करा है, ठीक है। तो ये कितने साइज का बना है, ओ ऑफ एन साइज का बना है। फिर उसके बाद ये पूरा फॉर लूप चलेगा और फिर ये वापस इसके सेकंड आइटरेशन पे आएगा, ये फिर दोबारा स्क्रैच से क्रिएट होगा, उसके बाद एक और फॉर लूप चलेगा, फिर थर्ड आइटरेशन पे आएगा, फिर ये फिर दोबारा स्क्रैच से क्रिएट होगा। तो so at any particular instant of time आपकी मेमोरी हमेशा एन ब्लॉक्स की ही जा रही होगी, तो ओ ऑफ एन यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे ये मत करना कि दो फॉर लूप लगे तो मैंने मल्टीप्लाई करके ऑफ एन स्क्वायर बोल दिया, नहीं दोस्त, वो Time Complexity होती है। Space Complexity हमेशा हमें किस पे देखनी है, जो जो मेमोरी हमने ली है। वेक्टर ने मेमोरी ली होगी ना, फॉर लूप ने मेमोरी थोड़ी ली होगी। फॉर लूप मेमोरी नहीं लेता है, फॉर लूप आपका टाइम खाने वाला है, वेक्टर जो है वो स्पेस खाने वाला है, तो स्पेस खाता है उसको Space Complexity में डाल देता हूँ मैं।
ठीक है, ये छोटा सा प्यारा सा आपको समझ में आया होगा। ठीक है, हमने एरे क्रिएट कर दिया, वेक्टर क्रिएट कर दिया, ये मेमोरी खाते हैं, तो यहाँ से मैं Space Complexity बता सकता हूँ। अगर मान लो मैं अपने पुराने प्रोग्राम में आपको जाकर दिखाने लग जाऊँ कि यार इसमें Space Complexity क्या होगी, तो ट्राई करते हैं एक बार। यहाँ पे तो खैर कुछ है ही नहीं, हमने फिक्स लिखा है तो कांस्टेंट होगी बिल्कुल ना, कांस्टेंट Space Complexity कह सकते हैं, कांस्टेंट स्पेस उठा रहा है वो। सेम यार हमने तो वैसे नॉर्मल लिया है, हमने कांस्टेंट स्पेस वाली चीज़ें करी अभी तक, हमने वेक्टर का यूज़ नहीं करा अब तक अपने कोड के अंदर, वो भी हम करेंगे समय के साथ। बट अभी तक हमें पता लग गया कि यार किस प्रकार में Space Complexity काम करती है। ज़्यादा डेप्थ में हम नहीं गए हैं, पता है मुझे, आगे जगह जाएंगे। मेन इंटेंट ये है कि मैं आपको अभी बाइनरी सर्च पढ़ाऊंगा तो आपको Time Complexity का आइडिया हो थोड़ा बहुत, मैं आपको सॉर्टिंग एल्गोरिथम पढ़ाऊंगा वहाँ पर आपको Time Complexity का आइडिया हो थोड़ा बहुत, ये मैं चाहता था। इस लेक्चर के बाद आप Time Complexity का आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग गया। अब मैं अगर आपके आगे आके बोलूँ कि यार इस पर्टिकुलर फंक्शन की Time Complexity ऑफ एन है, तो आप बोलोगे हाँ, आगे बोलो और बताओ। ठीक है, मैं आगे बोलूँ कि यार जो बाइनरी सर्च है ना यार उसकी Complexity ऑफ लॉग एन है, तो आप ऐसे नहीं होगे क्या, जब क्या वाला रिएक्शन है ना वो नहीं आएगा, आप बोलोगे अच्छा ना। तो इस प्रकार ये Time Complexity Space Complexity का प्यारा सा छोटा सा लेक्चर खत्म करते हैं। बताना आप मजा आया कि नहीं आया। ये हमारी एक छोटी वीडियो में से एक है, मेरे हिसाब से अब तक की सबसे छोटी वीडियो यही वाली होने वाली है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि मोस्ट प्रोबेबली बाइनरी सर्च के ऊपर होगी या सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स के ऊपर होगी। देखते हैं क्या आता है, जो भी आएगा पूरे दम के साथ आएगा, जोश के साथ आएगा। आप बताना कैसा लगा आपको, कमेंट सेक्शन में लिख के जाना है, मुझे बता के जाना कि भैया तीस मिनट पे मैंने पूरी वीडियो देखी हुई है, जब आपने बोला कि बता के जाना तो मैं बता के जाऊँ कमेंट सेक्शन के अंदर। चलें तो इसमें इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी या, टाटा, बाय।